Hello everyone, welcome back to our channel Simplified Learner. Here we go with the new and amazing video. और हमने पिछले वीडियो में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस किया है पाइथन के ऊपर, पर इस वीडियो में काफ़ी अमेजिंग चीज़ डिस्कस करूंगा मैं आपके लिए, जो कि आप सभी ने अपने लाइफ में कभी ना कभी तो ओपन किया ही होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं GitHub profile के बारे में। सो, देखो, मैंने गिटहब यहाँ पे खोल दिया है और ये बोरिंग सा मेरा एक प्रोफाइल है। एंड I assume that कि आप सभी का भी प्रोफाइल कुछ इस तरह से सादा सिंपल सा रहेगा और हम लोग इसको कुछ अमेजिंग सा बनाएंगे। और किस तरह बनाएंगे मैं आपको जस्ट दिखाता हूँ कि हमको इसको टर्न करना है टोटल इस तरह से प्रोफाइल में। और ये प्रोफाइल मैंने कैसे क्रिएट किया, इसको कैसे हम लोग एडिट करेंगे, इस सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और अगले पाँच मिनट में आप सीख जाओगे कि किस तरह से अपने GitHub profile को एक ऐसा लुक दिया जाए जिससे कि जो भी यहाँ पे विज़िट करेगा उसको काफ़ी अच्छा लगेगा और आपको खुद यहाँ पे प्रैक्टिस करने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तो यहाँ पे मेरे पास एक बैनर है, देखो नीचे बहुत सारे चीज़ें हैं, यहाँ पे एक एनिमेटेड एनिमेटेड पिक्चर है, फिर यहाँ पे connect with me, LinkedIn, Instagram और मेरा यूट्यूब चैनल है। और यहाँ पे कितने लैंग्वेजेस मुझे आते हैं, क्या क्या स्किल्स है मेरे, ये सारे यहाँ पे डिस्प्ले हो गए हैं, बैचेस दिखे गए हैं, कितने कंट्रीब्यूशन है आपके गिटहब पे, कितने स्ट्रिक्स हुए हैं आपके और करंट स्ट्रिक कितना है, ये सारा डिस्प्ले कर सकते हो आप अपने प्रोफाइल पे। और एक नॉर्मल प्रोफाइल से एक प्रो प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हो। और इसको मैंने किस तरह से क्रिएट किया आपको मैं सब डिटेल में फ्रॉम बेसिक सिखाऊंगा, मीन स्क्रैच से आपको डिस्प्ले करवाऊंगा कि किस तरह से आप भी अपना ऐसा GitHub profile क्रिएट कर सकते हो। सो, एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखो और आपको एक बहुत अच्छा सा ट्रिक बताऊंगा मैं आगे चल के इसी वीडियो में। And if you are new to this channel, subscribe करो हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। So without wasting any time हम लोग चलो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कैसे गिटहब को प्रो गिटहब बनाया जाए। सो here we go, आपको अपना GitHub profile खोल लेना है और यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा एक भी प्रोफाइल पिक्चर नहीं है, तो हम लोग यहाँ से एडिट प्रोफाइल करेंगे। ओके, और यहाँ पे आप अपना बायो डाल सकते हो जैसे हम लोग इंस्टाग्राम पे डालते हैं और भी बाकी चीज़ें। तो सबसे पहले हम लोग इसमें फ़ोटो डालते हैं, तो वहाँ पे क्लिक कर देना है उस पिक्चर पे एंड आपको जौन सा नेम चाहिए, आपको एक ईमेल डालना है जो कि वहाँ पे डिस्प्ले होगा आपके मेन प्रोफाइल वाले पिक उस पर, तो कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इमेज डाल देता हूँ, एक प्रोफाइल पिक्चर होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट कर लिया और उसको अपने हिसाब से यहाँ पे आप आ, सेट कर सकते हो कि आपको कितना शो करना है या डिस्प्ले करना है अपने प्रोफाइल में। एंड आप यहाँ पे बायो लिख सकते हो अच्छा सा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि I am currently a third year engineering computer science engineering student. So आप अपने मनचाहा बायो यहाँ पे लिख सकते हो जैसे आप इंस्टा पे लिखते हो। और कोई यूआरएल होगा, आपका वेबसाइट होगा तो वो डाल दो। यहाँ पे मैं यूट्यूब का यूआरएल डाल देता हूँ अपना। और ट्विटर यूज़र ने मेरे पास नहीं है तो मैं नहीं डालूंगा। कंपनी तो फ़िलहाल अभी नहीं है। एंड लोकेशन क्या है, बेंगलुरु में कर्नाटका, ये लोकेशन आपका करंट लोकेशन डाल दो एंड इसको कर दो अपडेट प्रोफाइल।
सो, जैसे हम लोग अपडेट करेंगे हम लोग यहाँ से व्यू कर सकते हैं अपने प्रोफाइल को कि क्या क्या अपडेट हुआ। सो, पहले हमारा प्रोफाइल कुछ सादा सा था, अब उसमें थोड़ा सा मसाला ऐड हो चुका है। मीन्स you can see है यहाँ पे देखो प्रोफाइल अपडेट हो गया, नेम है, बायो है एंड हमारा करंट लोकेशन है और हमारा यूट्यूब का यूआरएल भी यहाँ पे दिख रहा है। सो, ये काफ़ी अमेजिंग था, बट अब राइट साइड देखो तो अभी भी रूखा सूखा है और हमारा एम क्या था इसको चेंज करना कुछ इस तरह से। सो, हम लोग को अभी इसमें बैनर ऐड करना है, एनिमेटेड पिक्चर्स ऐड करना है और सोशल आइकन्स ऐड करना है, तो वो अभी हम लोग अभी सीखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप यहाँ राइट टॉप में देखो कि आपको एक अपना छोटा सा लोगो दिख रहा होगा, वो अब डिस्प्ले करेगा आपका पूरा प्रोफाइल और उसके साइड में एक प्लस सिंबल है। सो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, ये प्लस सिंबल आपको क्लिक करना है, यहाँ पे न्यू रिपोजिटरी में आपको क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पे रिपोजिटरी नेम सेम नेम डालना है जो आपका गिटहब का यूज़र नेम होगा। तो इस केस में मेरा आशुतोष डैश पी मिश्रा है, तो वही आपका रिपोजिटरी नेम बनेगा। और जैसे आप इसको लिख दोगे तो यहाँ पे आपको एक अलर्ट मैसेज आएगा। मुझे आया कि ये ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है मेरे अकाउंट में, तो मैंने ये पहले से बना लिया था। और यहाँ पे एक मैसेज है बहुत अच्छा सा कि is a special repository that you can be add as a README file. और ये गिटहब आपको प्रोफाइल क्रिएट करने के लिए रिपोजिटरी देता है। एंड आप मेक श्योर करो कि आप ये पब्लिक रखो ताकि ये सभी लोग देख सके, अगर प्राइवेट करोगे तो या कोई देख नहीं पाएगा। और अब गिटहब पे हमको ऑलरेडी ये क्रिएट होकर रिपोजिटरी मिलता है एंड अगर नहीं है तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो ये स्टेप फॉलो करके। सो आफ्टर क्रिएटिंग रिपोजिटरी हमको इस रिपोजिटरी के अंदर जाना है और वहाँ पे कुछ README फाइल जो है उसमें कुछ चेंजेस करने हैं एंड हम लोग किस तरह से हमारे प्रोफाइल को डायनामिक बना सकते हैं हम देखेंगे। तो रिपोजिटरी यहाँ पे आप क्लिक कर दो और आपके जितने रिपोजिटरी होंगे सब यहीं पे शो होंगे। सो, यहाँ पे हमारा हमको सर्च करना है कि हमारा रिपोजिटरी कहाँ है। सो, जो यूज़र नेम होगा उसी नाम से हमारा यहाँ पे रिपोजिटरी बना हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो फाइल है मेरे पास, एक GitHub banner dot P N G और एक README फाइल है। अभी वो बैनर पी एन जी क्या है वो उसको छोड़ दो थोड़े टाइम के लिए। और यहाँ देखो README फाइल जो मेरा है ये अभी भी पूरा ब्लैंक है। सो, इसी README फाइल में हमको बहुत सारा काम करना है अभी। और लेकिन मैं आपको एक और चीज़ पीछे भूल गया बताना, अपने प्रोफाइल पिक्चर पे हम लोग एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं। तो हम लोग अपने प्रोफाइल पे विजिट करते हैं एक बार फिर से। एंड यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे गेट स्टेटस का होगा, तो यहाँ पे आप कोई भी स्टेटस यहाँ पे सेट कर सकते हो। सो लेट्स से यहाँ पे सर्च करो यहाँ पे क्या क्या है, तो मैं यहाँ कर देता हूँ फोकसिंग वाला। सो और इसको कर दो सेट स्टेटस। सो यहाँ पे आपका डिस्प्ले होगा एक फोकसिंग का, दिख रहा है। सो ये भी आप कर सकते थे अपने github profile पे। अब हम लोग हमारे गिटहब को डायनामिक और एक प्रो लेवल का बनाने के लिए काम शुरू कर देते हैं। सो, हमको इस वेबसाइट पे विजिट करना है। ये वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ, आप डायरेक्टली वो लिंक क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हो। सो, आप यहाँ पे देख लो क्या क्या है। यहाँ पे एक टाइटल करके चीज़ें हैं, यहाँ पे हमारे स्किल्स हैं जो जो हमको आते हैं, जो जो चीज़ें ऐड करना है, सोशल चीज़ें यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो उन सभी को हम लोग एक एक करके करेंगे एंड देखेंगे कि हम लोग गिटहब पे इसको कैसे अपडेट करें। सो हाई I am, और यहाँ पे अपना नाम डाल दो। So let's say I am writing Ashutosh Mishra.
फिर नेम के बाद यहाँ पे सबटाइटल आप एक ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने भी एक सबटाइटल ऐड कर दिया है। So a passionate software engineer from India. And अगर आप कोई काम कर रहे हो या करेंटली कोई प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो यहाँ पे वो मेंशन कर सकते हो, उसके लिंक यहाँ प्रोवाइड कर सकते हो। तो फिलहाल तो मैं कोई काम नहीं कर रहा, तो मैं यहाँ पे सिंपली एक नया सा स्टेटमेंट लिख दिया हूँ कि I am currently studying computer science, और ये भी वहाँ पे डिस्प्ले होगा। और I am currently learning, आपको जो भी चीज़ें यहाँ पे ऐड करना है कि आप क्या पढ़ रहे हो अभी फ़िलहाल, कौन सा कोर्स कर रहे हो, वो सब यहाँ पे आप डिस्प्ले करवा सकते हो। So ask me about how to reach me, आप यहाँ पे अपना जीमेल डाल सकते हो। और आप एक लिंक डाल सकते हो जिसमें आपके सारे प्रोजेक्ट डिस्प्ले होंगे। तो मैंने यहाँ पे लिंक ट्री का एक लिंक डाल दिया है यहाँ पे। और आई रेगुलरली राइट आर्टिकल्स, अगर आप कोई आर्टिकल्स लिखते हो तो आप यहाँ पे उसका लिंक डाल सकते हो। कोई एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो, मीन्स आप रेज्यूमे ऐड कर सकते हो यहाँ पे। और फन फैक्ट करके आप कुछ डिस्प्ले करा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि I am funny, और मैं यहाँ पे एक इमोजी ऐड कर देता हूँ। सब आप लोग नीचे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे स्किल्स आप ऐड कर सकते हो। आपको को, कौन सा कौन सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आता है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो लैंग्वेज आपको अच्छे से आता है आप उन्हीं स्किल्स को और लैंग्वेजेस को यहाँ पे ऐड करो, ताकि जो लोग आपको प्रेफर करें या फिर कुछ किसी ने कुछ क्वेश्चन पूछ लिया तो आप उनको आंसर अच्छे से दे सके दे सकोगे। इसलिए जो चीज़ में आप अच्छे से आ, समझते हो उस चीज़ों को, उन्हीं चीज़ को यहाँ पे ऐड करिए। And so front end language या फिर बैक एंड डेवलपमेंट का आपको क्या क्या फ्रेमवर्क आपको पता है वो सारे यहाँ पे ऐड कर दो। तो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड कर देता हूँ फटाफट। अपने सारे स्किल्स ऐड करने के बाद अब हम लोग बढ़ते हैं अपने एडवर्टाइजमेंट की तरफ कि आप सोशल अकाउंट्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सो आप गिटहब का यूज़र नेम यहाँ पे मेंशन कर दो तो गिटहब वहाँ पे डिस्प्ले होगा। ट्विटर यूज़र नेम अगर आपके पास है ट्विटर का डाल दो, या फिर आपके पास लिंक्डइन का है तो लिंक्डइन का मैंने यहाँ पे यूज़र नेम डाल दिया है। कैगल, इंस्टाग्राम, तो मैंने इंस्टाग्राम पे यहाँ पे डाल दिया सिंप्लीफाइड Learner का। और यूट्यूब चैनल है तो आपका यूट्यूब का यहाँ पे लिंक नाम डाल दो खाली, वो अपने आप गिटहब ले लेता है इसका लिंक। सो सिंप्लीफाइड Learner. और अगर आप किसी coding प्लेटफॉर्म पे कोई अच्छा सा प्रोफाइल बना लिया हो तो वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, कोड शेफ वगैरह सबका। एंड उसके बाद कुछ एड ऑन्स यहाँ पे ऐड करने होंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप डिस्प्ले कर सकते हो कितने विजिटर्स आपके गिटहब पे आ रहे हैं, तो वो आप यहाँ पे एक्टिवेट कर दो। फिर कितने नंबर ऑफ गिटहब ट्रॉफी है, इसको मैं यूजुअली नहीं लेता हूँ क्योंकि ये थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। एंड आप डिस्प्ले कर सकते हो क्या क्या, ये वाला ट्रॉफी वाला तो मैं लूँ नहीं कर रहा हूँ एक्टिवेट, ये कर सकते हो डिस्प्ले github profile स्टैट्स और टॉप स्किल्स आपके एंड गिटहब के स्ट्रिक्स यहाँ पे आपको काउंट करके देंगे। एंड आप ट्विटर के बैजेस और बाकी चीज़ को भी यहाँ पे आप देख लो क्या क्या आपको ऐड करने होंगे। एंड इसके बाद सिंपली आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे जनरेट README लिख रहा है।
यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड आपका काम ऑलमोस्ट हो चुका है 90%। एंड आपको क्या करेगा ये वेबसाइट एक पूरा H T M L C S S का एक पूरा कोड यहाँ पे आपको लिख के दे देगा। सो, अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया हो H T M L C S S का तो आप देख सकते हो यहाँ पे हेडिंग में क्या क्या चीज़ें हैं। तो जो जो चीज़ें आपने सेलेक्ट किए थे ना वो सब अब यहाँ पे कोड के फॉर्म में आ गया। अब हमको इनको कॉपी कर लेना है सारे चीज़ को और हमको नोटपैड में इसको पेस्ट कर लेना है। सो, मैं यहाँ से पूरा स्टार्टिंग से लेके एंड तक इसको कॉपी कर लेता हूँ, मीन्स कंट्रोल सी कर लेता हूँ, सिर्फ coding party, and control V कर देना है इसको कहाँ पे, अपने नोटपैड में। अगर आप विंडोज़ यूज़ करते हो तो नोटपैड, या फिर आप मैक यूज़ कर रहे हो तो आप वहाँ पे टेक्स्ट एडिटर में इसको पेस्ट कर सकते हो। सो मैंने नोटपैड ओपन कर लिया, एक्सपांड कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सारे कोड को पेस्ट कर देता हूँ जो भी मैंने कॉपीड किया था। अगर आपको H T M L C S S आता है तो आपको समझ जाएगा कि इस कोड में क्या क्या चीज़ें हो रहा है। सो, अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो बैनर और एक जो वहाँ पे पिक्चर था ना, जो एक एनिमेशन वाला थोड़ा सा इमेज था, वो यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हुआ है। अब हम उनको ऐड करेंगे। सो, ये कुछ इस तरह से डिस्प्ले हो रहा था हमारे वेबसाइट गिटहब पे, देख लो ये एनिमेशन जो था और ये बैनर, ये दोनों चीज़ हमारे आ, उस कोड में नहीं है। तो इसको हम लोग एक्सप्लिसिटली ऐड करेंगे। तो ये कैसे ऐड करेंगे, मैं इस आ, एनिमेशन पिक्चर्स का लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा, सिंपली वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेना। सो आपको गूगल पे सर्च करना है एनिमेटेड coding GIF और इमेज में जाके आपको सर्च करना है आपको जो भी ऐड करना हो GIF आपके गिटहब पे। सो यहाँ पे थोड़ा लोड होगा ये, एंड देख लो यहाँ पे बहुत सारे पिक्चर्स हैं, आपको जो अच्छा लगे आप वो ऐड कर लो। सो मैंने कौन सा ऐड किया था, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं एंड सर्च करते हैं। तो ये इमेज था, इस पर राइट क्लिक कर देना है और इसका लिंक कॉपी करना है। तो कॉपी इमेज कर लेते हैं हम लोग एंड फिर हम लोग नोटपैड में आते हैं और इमेज ऐड करने का एक सिंटैक्स लिखते हैं। तो आपको HTML के बारे में थोड़ा सा पता है तो आपको पता है कि इमेज टैग का यूज़ करके हम लोग कोई भी GIF या इमेज ऐड कर सकते हैं। तो IMG tag लिखना है, फिर अलाइनमेंट हम लोग राइट साइड रखेंगे क्योंकि वहाँ पे प्रोफाइल में ज़्यादा बेटर डिस्प्ले होता है ये चीज़ें। एंड अलाइनमेंट हमने राइट रख दिया। इसके बाद हम लोग इसका ऑल्टरनेट एक नाम दे देते हैं, लेट से मैं coding लिख देता हूँ। So A L T equal to coding and इसको विथ डिफाइन कर देते हैं कि कितना हाइट का रखना है हमको इसको। तो इसको विथ रख देते हैं लेट से 400 पिक्सल का। So width equal to 400। And इसके बाद हमको SRC करना है, मीन्स इसका लिंक डाल देना है हमको इस GIF का। सो मैं यहाँ पे लिंक जो मैंने कॉपी किया था गूगल से वो यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मैं ये सेम लिंक आपको डिस्प्ले कर दूँगा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप you can copy from there. And now will copy all this code from the notepad और हमको गिटहब पे आना है एंड हमारे README जो रिपोजिटरी में फ़ाइल था README का वो ओपन करना है। तो अपने रिपोजिटरी को पहले सर्च करो जो कि हमारे यूज़र नेम से सिमिलर है एंड रिपोजिटरी में जाके हम लोग अपना यूज़र नेम वाला रिपोजिटरी सर्च किए एंड यहाँ पे हमको कहाँ जाना है, README file के अंदर। सो देखो README फाइल जो यहाँ पे, यहाँ राइट साइड में पेंसिल दिख रहा है, इसको क्लिक करोगे तो ये एडिटिंग खुल जाएगा एंड ये एडिट वाला एरिया खुल चुका है README फाइल का। एंड यहाँ पे आपको सिंपली जो नोटपैड से कोड कॉपी किए थे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। एंड आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि सारे कोड यहाँ पे पेस्ट हो चुके हैं अच्छे से और यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते हो किस तरह से डिस्प्ले होगा। सो जैसे मैंने प्रीव्यू क्लिक किया, देखो किस तरह से हमारा प्रोफाइल चेंज होके आ चुका है। Hi I am Ashutosh Mishra and ये सब लोगो सब हमारे यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशन एवरीवन, आपने एक सिंपल नॉर्मल बोरिंग सा GitHub profile से आपने एक प्रो लेवल का एक हाई फाई प्रोफाइल क्रिएट कर लिया। बट यहाँ पे आप एक चीज़ देखो कि अभी भी बैनर नहीं है और ना ही डार्क थीम इसका अभी भी अप्लाई हुआ है। तो हम लोग बैनर ऐड करना भी सीख लेंगे अभी एक झटके में एंड इसको डार्क थीम भी करके देखेंगे। सो, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हमारे उस GitHub पे वापस जाएंगे एंड हम लोग ओपन करेंगे हमारा रिपोजिटरी फिर से। सो रिपोजिटरी ओपन करने के लिए आप सिंपली ऊपर जो नाम है उस पर क्लिक कर दो एंड आप रिपोजिटरी पे विजिट कर सकते हो। तो आप देखो कि यहाँ पे कुछ भी ऐड अभी तक नहीं हुआ है क्योंकि हमने कमिट चेंज नहीं किया था। और हम लोग अभी अपना रिपोजिटरी में जा रहे हैं और यहाँ पे देखो एक फ़ाइल है github banner dot P N G और एक README फाइल। तो README फाइल में तो हम लोग अभी काम कर ही रहे हैं। तो ये github banner dot P N G क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। GitHub banner dot P N G ये मैंने एक बैनर क्रिएट किया था कैनवा की मदद से और इसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया था। आप कैसे कर सकते हो ऐड, देखो यहाँ पे add files, upload files, choose from your files. आप इसको क्लिक करके अपने फाइल मैनेजर से अपलोड कर सकते हो और कमिट चेंज यहाँ पे कर दीजिए। एंड इस तरह से आप GitHub पे फाइल्स को अपलोड कर सकते हो। अगर आपको इसके और भी वीडियोस चाहिए तो मैं आपको ये वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि GitHub पे गिट बैश की मदद से किस तरह से फाइल ऐड कर सकते हो और फोल्डर्स ऐड कर सकते हो और या फिर आप डायरेक्टली कैसे ऐड कर सकते हो। अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बताना। So after uploading the file हमको उस PNG फाइल में राइट क्लिक करके उसका लिंक कॉपी करना है। So right click on that PNG file and copy link address and we will come back to our README file. और README फाइल में सबसे टॉप पे आके एक बहुत ही ईजी सा सिंटैक्स लिखना है एंड उससे हमारा बैनर यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। सो सिंटैक्स कुछ इस तरह से होगा। आपको सबसे पहले एक एक्सक्लेमेशन मार्क वहाँ पे डालना है एंड ब्रैकेट ओपन क्लोज, उसमें एक लिख दो logo, L O G O logo, and come out of square bracket and round bracket डाल के आपको ये लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देना वो PNG फाइल का जो हमने कॉपी किया था। एंड आप यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हो। एंड जैसे हमने प्रीव्यू किया, देख लो हमारा बैनर यहाँ पे ऐड हो चुका है। एंड आप विजिट करो अपने प्रोफाइल पे और चेक करो कि अपडेट हुआ है कि नहीं। और ये सब होने के बाद नीचे कमिट चेंज करना मत भूलिए, हमको कमिट करना पड़ेगा तभी ये चीज़ें अपलोड होगा। तो we will come down and here we will commit our changes. So commit changes करने से हमारा सारा चीज़ सेव हो जाएगा। एंड here we go, हमारा फाइल यहाँ पे README फाइल अपलोड हो चुका है। अब हम लोग हमारे प्रोफाइल पे वापस से जाएंगे एंड चेक करेंगे।
इसको रिफ़्रेश कर दो एक बार ताकि जो भी लेटेस्ट चेंजेस होंगे वो सब अपडेट हो जाए। देख लो यहाँ पे प्रोफाइल आ चुका है, फोकसिंग, यहाँ पे हमारा बैनर है और यहाँ पे सारे चीज़ें जो हमने यहाँ पे अपलोड किए थे, फ़ोटोज़, एनिमेटेड पिक्चर्स एंड सब चीज़। सो, अगर इसका थीम हमको ब्लैक करना है तब हम लोग क्या करेंगे वो भी हम लोग अभी चेंज करके देख लेते हैं ताकि हमारा प्रोफाइल और भी ज़्यादा अमेजिंग और ज़्यादा प्रो लेवल का लग जाए। तो यहाँ पे राइट टॉप पे आ जाना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। सो सेटिंग्स में जाना है एंड यहाँ पे अपीयरेंस को क्लिक करना है। So appearance is here and यहाँ पे आपको थीम सेलेक्ट करना है, नाइट थीम या फिर जो भी आपको अच्छा थीम लगे। सो यहाँ से मैं डार्क थीम सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसको बस क्लिक कर देना है, ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। And we will visit to our profile again and देखेंगे अपडेट हुआ है कि नहीं। एंड यहाँ से मैंने थीम सेलेक्ट कर लिया है, ये मेरा फाइनल थीम है। एंड हम लोग प्रोफाइल पे वापस विजिट करते हैं हमारे एंड हियर वी गो. आप देख सकते हो कितना डैशिंग कूल और एक रियलिस्टिक लग रहा है कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट का प्रोफाइल ये गिटहब का। सो आई होप कि आप सभी को ये सारे स्टेप्स अच्छे से क्लियर हो गए कि किस तरह से हमको वेबसाइट पे जाके क्या-क्या चेंजेस करने हैं, क्या-क्या अपडेट लिखना है हमको, क्या-क्या स्किल्स ऐड करने हैं। उसके बाद अ, ये एनिमेटेड जी आई एफ और ये बैनर का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही मैं आपको अपने इस रेपोजिटरी का लिंक भी दूंगा, जिससे आप डायरेक्टली इसमें फोक करके आप मेरे README फाइल में आके सिर्फ अपना नाम वाम चेंज कर दो एंड बाकी thing you can access from there. So वो कैसे करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो जो लिंक मैं अपने रेपो को दूंगा आपको वो ओपन कर लेना है एंड उसके बाद यहाँ राइट टॉप में आपको आ जाना है, यहाँ पे फोक का ऑप्शन होगा, इसको क्लिक कर दो एंड स्टार करना मत भूलिएगा, स्टार ज़रूर कर दीजिएगा, साइड में ही उसका बटन है। तो ये फोक करने से क्या होगा, आप डायरेक्टली मेरे README फाइल में आ जाओगे एंड सिंपली आप वहाँ पे अपना नेम चेंज कर दो, स्किल चेंज कर दो, आपको डोमेन चेंज कर दो एंड आपका रेपोजिटरी एकदम मस्त क्रिएट हो जाएगा एंड आपका GitHub profile same to same एकदम प्रो लेवल का क्रिएट होके आ जाएगा। एंड कमेंट करना कि आपको गिटहब पे अगर फोल्डर अपलोड करना है डायरेक्टली कोई भी, आ, लोकेशन से, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा based on your comment. And till then enjoy your GitHub profile and happy learning. Have a good day.